देश में वंदे भारत ट्रेन का विस्तार पूरी रफ्तार से जारी है। हर राज्य को वंदे भारत ट्रेन के जरिए जोड़ने की कड़ी में आज पीएम नरेंद्र मोदी ने देश को एक साथ नौ वंदे भारत ट्रेनों की सौगात दी। पीएम ने इस मौके पर कहा कि यह ट्रेन देश के ग्यारह राज्यों से गुजरेगी।
झारखंड और गुजरात राज्य
PM Modi ने कहा कि पहले रेलवे के आधुनिकीकरण पर ध्यान नहीं दिया गया, अब पहले की तुलना में आधुनिक और आरामदायक ट्रेनें मौजूद हैं।
की सौगात मिली है। जैसे Vande Bharat express Tirunelveli Mumbai Chennai, Hyderabad Bengaluru, Vijayawada Chennai, Patna Howrah, Kasaragod Thiruvananthapuram, Rourkela Bhubaneswar Puri, Ranchi Howrah, Jamnagar से अहमदाबाद वंदे भारत एक्सप्रेस इसमें शामिल।
आज एक साथ राजस्थान, गुजरात, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका और केरला के लोगों को वंदे भारत एक्सप्रेस की सुविधा मिली है। आज जिन ट्रेनों को शुरू किया गया है वे पहले की तुलना में ज्यादा आधुनिक और आरामदायक है। अब तक एक करोड़ ग्यारह लाख से ज्यादा यात्री सफर कर चुके हैं और ये संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। साथियों, देश के अलग-अलग राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश के लोगों को अब तक 25 वंदे भारत ट्रेनों की सुविधा मिल रही है। अब इसमें नौ और वंदे भारत एक्सप्रेस जुड़ जाएगी। 500 से ज्यादा बड़े स्टेशनों के रीडेवलपमेंट का काम शुरू किया गया है। अमृत काल में बने ये नए स्टेशन अमृत भारत स्टेशन कहलाए जाएंगे। ये स्टेशन आने वाले दिनों में नए भारत की पहचान बनेंगे। पहले की सरकारों में जब कैबिनेट का गठन होता था तब इस बात की सबसे ज्यादा चर्चा होती थी कि रेल मंत्रालय किसको मिलेगा। माना जाता था कि रेल मंत्री जिस राज्य से होगा उसी राज्य में ज्यादा ट्रेनें चलेगी और उसमें भी होता यह था कि नई ट्रेनों की घोषणाएं तो कर दी जाती थी, लेकिन पटरी पर बहुत कम ही उतरती थी। इस स्वार्थ भरी सोच ने रेलवे का ही नहीं, देश का बहुत बड़ा नुकसान किया।